नमस्कार दोस्तों, मैं दिल्ली से शुभम स्वागत करता हूं आप सभी का इस नई वीडियो में। जैसे कि आज मैं आपको बताने वाला हूं कि डीएसएसबी की वैकेंसी में आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। आगे का प्रोसेस अगली वीडियो में, अभी के लिए सिर्फ इतना ही कि कैसे करना है रजिस्ट्रेशन। तो आपको क्रोम पर डीएसएसबी ऑफिशियल वेबसाइट लिखना है। तो सबसे टॉप वेबसाइट पर क्लिक करना है आपको, सबसे पहले नंबर वन पे जो आती है। उसके बाद ये ओपन होगा और आपको ये थर्ड नंबर पे क्लिक करना है। ये ग्रीन वाले पे नहीं करना, ब्लू वाले पे नहीं करना। नीचे जो link for online application registration system O A R S है, इस पे क्लिक करना है आपको। ठीक है, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। आप देख सकते हैं one two three fourth number पे आया था ये, थर्ड पे नहीं आता, फोर्थ पे आता। हाँ, ये वाला। तो ये कह रहा है अनदर वेबसाइट पे जाएंगे आप, मैंने कह दिया ओके, ठीक है। और अब ये अनदर वेबसाइट खुल रही है, तो ये ए आर एस की वेबसाइट खुली है। तो आपको रजिस्ट्रेशन करना है। आज मैं आपको यही बताऊंगा कि रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। क्लिक फॉर न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। अब जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन मांगेगा आपकी, जैसे कि एप्लीकेंट नेम मांगेगा, री एंटर एप्लीकेंट नेम। ठीक है, तो आप अपना नाम लिख सकते हैं इसमें, सकते नहीं है मतलब लिख दें अपना। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना। ठीक है गाइज़, तो यहाँ पे मैं अपना नाम लिख देता हूँ और री एंटर कर देता हूँ। गाइज़ मैंने इसे हाइड कर दिया है क्योंकि मैंने पिछली वीडियो में अपना नंबर दे दिया था और उसके बाद की बात खैर छोड़ो, टॉपिक पे से भटक गया मैं। और वापस टॉपिक पे आते हैं। फिर आपको डेट ऑफ बर्थ लिखना है इस पर। तो आप देख सकते हैं इसमें बहुत ईजी तरीके से आप लिख सकते हैं। आप ईयर चेंज कर सकते हैं और फिर मंथ तो आराम से हो ही जाता है चेंज। ठीक है, फिर आपको री एंटर डी ओ बी करना है, मतलब डेट ऑफ बर्थ जो है वो री एंटर करना है। इसके बाद मैं पहले कर देता हूँ। तो गैस ये बहुत इजी तरीके से हो जाता है, इसमें कोई टफ नहीं है ये। और फिर आपको roll number of tenth class का, टेंथ क्लास का जो आप सर्टिफिकेट मिला हो या फिर एडमिट कार्ड हो, उसके ऊपर आपका रोल नंबर लिखा होगा, आप वो रोल नंबर को यहाँ पे फिलअप कर दें। तो मेरे को याद नहीं है, मैं देख लेता हूँ। तो गैस मेरे को मिल गया है और अब मैं इसमें एंटर कर देता हूँ। ठीक है गाइस, तो आप भी अगर आपको याद ना हो तो आप देख के, लेकिन गलत ना भरें, एकदम सही भरना है। और ये मैं अपना फिलअप कर दे रहा हूँ इसमें। फिर देखो नीचे में लिखा पड़ा है री एंटर, आपको फिर से वही देना है जो आपने ऊपर लिखा है। ये ध्यान रखना, सही होना चाहिए और सेम होना चाहिए, गलत नहीं होना चाहिए। और आपको सिलेक्टिव पासिंग ईयर आपके आपको याद होगा कि आपने कब पास किया, वैसे भी आपके एडमिट कार्ड पे लिखा रहता है।
और फिर आपको ये री एंटर your passing फिर से आपको कर देना है, वही जो आपके जब आप पास हुए। फिर आपको जेंडर सेलेक्ट करना है, मेल फीमेल जो भी है आप कर सकते हैं। गाइस आपको एक बात बता दूं, जो मेल है उनका हंड्रेड रुपीज़ लगता है फॉर्म अप्लाई करके, रजिस्ट्रेशन वगैरह सब कुछ करके सबमिट करने का सौ रुपये लगते हैं। और जो लेडीज़ होती है ना फीमेल, उनमें उनमें फ्री है, उनमें एक रुपये भी नहीं लगता, उनका फ्री में सबमिट हो जाता है। तो आपको फादर्स नेम लिख देना है यहाँ पे, और नेशनलिटी में इसमें आपको इंडिया कर देना है, ठीक है। और री एंटर फादर नेम पे क्लिक करना है और फिर से री एंटर कर देना है आपको। फिर इसके बाद मदर नेम, फिर वही प्रोसेस है, दो दो बार लिखना पड़ता है, एक बार कंफर्म करना पड़ता है सही लिखा है कि गलत लिखा है। और स्पाउस नेम में आपका अगर मैरिड हो तो लिख दो, अगर नहीं है तो कोई बात ही नहीं, ठीक है। और जो नहीं है वो घबराने वाली बात नहीं है, वो उसमें कुछ भी ना लिखे, उसे खाली छोड़ दें, ठीक है। अब री एंटर नहीं, उसे छोड़ो, मोबाइल नंबर डाल दो अपना, वो मोबाइल नंबर डालना जो आपके पास हो और चालू मोबाइल नंबर हो, ठीक है। ऐसा नहीं कि पता नहीं कौन सा नंबर दे दिया, क्योंकि इस पर ओटीपी आएगा भी और वेरीफाई होगा। तो यहाँ पे मैं अपना फ़ोन नंबर डाल देता हूँ, री एंटर मोबाइल नंबर। गाइस आपको कोई प्रॉब्लम हो या कोई बात हो या मेरे से कुछ पूछना हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं या फिर instagram पे पर्सनली मैसेज कर सकते हैं, आपको तुरंत रिप्लाई मिलेगा एक मिनट के अंदर। यहाँ पे अपना ईमेल लिख दो, फिर आपको नीचे में री एंटर मेल आएगा और मोबाइल नंबर भी दो बार लिखना है, एक बार तो वैसे लिखोगे, एक बार री एंटर मोबाइल नंबर, ठीक है। फिर आपको नीचे आना है, इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे आ, हाँ री एंटर मेल कर देना है। मैं री एंटर कर देता हूँ अपना मेल। और गाइस देखो नीचे में एंटर ओटीपी का आएगा तो उस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे, एक मिनट में अपना मेल लिख देता हूँ, पूरा लिखा नहीं गया शायद वो। गाइस ये जो पेज है ना बीच बीच में रिफ्रेश होता है, जैसे आप कुछ लिखेंगे तो फिर एक बार रिफ्रेश होगा, तो आप उसमें डरे ना, ठीक है, वो वापस सही हो जाता है। फिर आपको जैसे कि आप अपना मेल डालेंगे और फ़ोन नंबर डालेंगे तो नीचे में गेट ओटीपी का ऑप्शन आएगा या सेंड ओटीपी का, तो उस पर क्लिक कर देंगे तो आपके पास ओटीपी आ जाएगा। फिर आपको वेरीफाई ओटीपी के लिए पूछा जाएगा तो आप वहाँ पे वेरीफाई ओटीपी कर देना। मैंने यहाँ पे ब्लर कर दिया, लेकिन मैं आपको अच्छे से समझा के बता रहा हूँ कि गेट ओटीपी या सेंड ओटीपी पे आएगा, फिर आपको क्लिक करके वेरीफाई करना होगा। फिर नीचे में आपको enter your Aadhaar number, do you want Aadhaar as ID proof, yes कर देना, इस पर पहले से येस हो रखा होगा, ठीक है। आधार में आपका क्या नाम लिखा हुआ है सेम टू सेम वो लिख देना है। री एंटर आधार नेम करना है, आधार नेम में जो है जो आपने ऊपर लिखा है सेम टू सेम वैसे ही नीचे लिखना है। फिर यहाँ पे अंडरटेकिंग है, अंडरटेकिंग पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। आपको फिर पासवर्ड बनाना है, आप पासवर्ड पढ़ सकते हैं उसमें, जैसे कि सपोज़ आपका नाम काजल है तो आपको कैसे बनाना है, K A at the rate one two three, ये आपका पासवर्ड हो जाएगा, ठीक है। और आपको री एंटर कर देना है पासवर्ड, मैं अपना पासवर्ड री एंटर कर देता हूँ।
फिर आपको ये अंडरटेकिंग का आएगा, आप इस पर क्लिक कर देना और यहाँ पे एक सबमिट आएगा, एक प्रीवियस आएगा। तो आपको किस पे क्लिक करना है, आपको सबमिट पे क्लिक करना है, ठीक है गाइस। और फिर इसके बाद अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो, नहीं तो आपका फॉर्म फिलअप नहीं होगा। ये तो थोड़ा सा मजाक था, बुरा मत मानना, ठीक है। अब आपको देख लेना, अगर आपका कुछ गलत हुआ होगा तो आपको दिखा देगा कि नहीं आपका ये गलत हुआ। जैसे कि मैंने स्पाउस नेम में डाल दिया था, मुझे नहीं डालना चाहिए था, ठीक है। और फिर आपको नीचे सबसे नीचे वाले पे क्लिक करना है, ठीक है। आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ आपको, अंडरटेकिंग क्लिक कर देना, आई हैव जो भी है इस पर टिक लगा देना, ठीक है। अब फिर कुछ गलत हो गया मेरा, देखो अब मेरा आधार नंबर गलत हो गया, मैं री एंटर जो करा था वो गलत किया था। आप लोगों को भी ये सब चीज़ें ध्यान से देखना, मैंने जानबूझ के गलत किया था कि मुझे ऐसा दिखाया जाए और मैं आप लोगों को दिखा सकूँ, देखो ये गलत होता है तो बताता है। तो आप लोग भी अपना चेक कर लें ध्यान से, गलत ना करें, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सही कर देता हूँ इसे। तो गाइस आपको यहाँ पे अंडरटेकिंग पे क्लिक करना है और आई हैव पे क्लिक करके सबमिट कर देना है, सबसे नीचे वाले पे क्लिक करके। गाइस मैंने इसमें आपको इतना बताया आज की कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना है, और अगली वीडियो में आज शाम को या कल सुबह तक आ जाएगी, उसमें आपको ये बताऊंगा कि पूरा प्रोसेस, फ़ोटो कैसे अपलोड करें, सब कुछ बताऊंगा। तो ये आपका आईडी आ गया जिसे मैंने हाइड कर दिया, और पासवर्ड और ये सब कुछ आपको दिखा रहा है।